जन्म कुंडली में योग केसिस सिरीज में अब मैं आपको हमेशा के तरह आज फिर एक पित्र दोश बता रहा हूँ वक्त आ चुका है जब आप अपनी कुंडली या अपनों की कुंडली खोल कर देखें ताकि यह जानकारिया आपको मिल सके का आपकी कुंडली में जो दोश है कहीं वो पित्र दोश या स्तरापित दोश तो नहीं बना रहे है इसके लिए आज आपको अपने कुंडली के उसको देखना पड़ेगा जहां कुंडली का एर्टाउस होता है वहाँ पर अगर गूरु राहु का चांडाल दोश है या पंचम भाव में सूर्य शनी, अत्वा मंगल केतू की युती बनती है या फिर एर्टाउस में राहु शनी की युती है या फिर एड ताउस में शनी गेतूगी होती है या इस पस्ट्रोफ रूप से ताय करता है कि यह पितर दोश आपकी संतान के लिए कश तायक है संतान को भी देगा और आप खुद एक संतान अपने मादा पिता की जो दोरों को तकलिफ देगा इसके लिए पितर दोश की जो मैंने उपाय बताए वो तो करना ही चाहिए साथ में नाराण बली, नाग बली और त्रिपंटी तीन पूजा करवाएं और अपने रसोई गर में जल इस्तान जहां से बोजन भगाने के लिए आप लेते हैं तो आप पर तेल का दिपक